हेलो दोस्तो वेलकम बैक टुमा यूटूब चैनल आज हम बात करने वाले हैं टॉप सिगिस वाट्सअप ट्रिक्स एंड हैक्स के बारे में वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ इस वीडियो को आप लाइक कीजिए अगर आप नए हो तो सबस्क्रेब कर द जरूर देखेंगे ठीक हैं तो चलो शुरू करते हैं मिना टाइम वेस्ट के हुए पहली ट्रुक जो हमारे इसमें आती हैं इसमें हम देखेंगे कि कैसे हम किसी भी वर्ड या किसी भी सेंटेंस को बोल्ड कैसी करेंगे या इटालिक फॉर्म में कैसी करेंगे अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हैं तो मैं आपको लाइव दिखा दूँ ठीक है तो चलो मैंने वाटसप आउन किया पूज यहां पे मैं सरिच कर रहा हूँ ठीक है हाँ इसको मैं मसेज कर रहा हूँ ठीक है यहां पे सब पूज हाई अगर आप नॉमली इसको हाई बेजिंगे तो कै सा दिखे गए ऐसा ही है हो सकता है यहां पे ठीक है मैं यहां पे आपको बोल्ड भी करके दिखाता हूँ इटालिक फॉर्म में भी टैकस्ट को दिखाता हूँ ठीक है यहां पे आपको क्या करना है पहले स्टार पर किलिक करना होगा ठीक है फिर कुछ भी टैकस्ट करना है सब मेने हाउ किया ठीक है फिर से दुबारा से स्थार पहले भी स्थार फिर टैक स्ट बाद भी स्ट इस डी wykorसे तो से और उसके बाद भी स्थार यह डें JAMES आफ यहां पर हैं दूसरी प्रक्रोह करना है यह वाला करेक्टर आपको डालना है यहां पर फिर से कुछ भी टाइब करना है ठीक है फिर से वही करेक्टर लगाना है यहां पर ठीक है तो यह आप देख सकते हैं यहां पर टैकस्ट बहुत सारा चेंज हो गया यहां पर फॉर्म इसकी चेंज हो गई यहां पर ऐसा क पिर पहले भी स्टार किया, एंड में भी स्टार किया और सेंड किया ठीक है, यह आप देख सकते हैं कैसा यह हो गया है, तो यह ट्रिक नमर फर्स्त थी, आपका फ्रेंड कोई भी अगर स्टैटस कोई रखता है ठीक है वाट्सप पे, तो आप उसको देख लेते हैं, लेकिन मैं स्टेटस देखूं भी और उसको बता भी न चले तो क्या करें उस टाइम धीड है मैं आपको वही बताने वाला हूं यहाँ पे आप क्या करेंगे आप आपको यहां पर तीन डाट दिख रहे होंगे dafür में पे click करना है पिर privacy पे click करना है ठीक हैं फिर यहां पर read receptive का एक option आता है ठीक हैं यह enable किया हुआ है यहां यहां पे read receptive इसको disable करना है ठीक हैं अब हो गया ? Advanced अब अगर आप कसी का भी status देख लेते तो उसको पता नहीं चलेगा आप तो स्टैटस देखेंगे लेकिन उसको पता नहीं चलेगा कि आपने स्टैटस देखा है ठीक है अब आती हैं ट्रिक नबर थरोड मैंने बहुत सारे कंटेक्ट से यहां पर चैट कर रखा है अब मैं अगर देखूं मैंने सबसे ज़्यादा किसके साथ चैट किया है कितने मेसेज़ उसको बेज़े है क्या फोटू शियर किया है क्या सिटीकर शियर किया है वो सब आपको पता चल सकता है आपको यहां पे तीन डाट दिख रहे होंगे उस पे किले करना है फिर सैटिंग पे किले करना है फिर यहां पे एक उप्शन आता है डेटा एंड स्टोरेज यूज़ेज उस पे किले करना पड़ेगा ठीक है फिर यहां पे आता है स्टोरेज यूज़ेज दूसरा पहला तो network usage आता है फिर storage usage का option आता है storage option usage पे आपको click करना पड़ेगा ठीक है दिख रहा होगा आपको मैंने किन किन के साथ chat कर रखा है आपे सबोज मैं बाया पे click कर रहा हूँ ठीक है text to message is 104 बेजे हैं उसको contact is 142 13 इसे करके मुझे पता चाल सकता है मैंने सबसे ज्यादे किसके साथ chat कर रखा है यहां पे और कितने messages को बेजे हैं ठीक है next trick क्या है fifth trick जो हमारी है वो क्या है export chat कोई भी chat अगर आप उसका proof रखना चाहते है suppose आप किसी चैट का proof रखना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे suppose मैं अपना एर्टल पीपी इसका proof रखना चाहता हूँ ठीक है इसको मैं क्या करूंगा इस पे click करूंगा यहां पे तीन डाडर्स दिख रहे हैंगा ओपर उस पे click करना पड़ेगा फिर more पे click करूंगा मैं photos और videos भी आएंगे यहां without media पे click कर रहा हूं ठीक है फिर यहां पे मैं बहुत सारे options आते हैं और whatsapp के through में बेज़ सकता हूं यहां पे facebook एड़ सेटरा जीमेल के through भी में बेज़ सकता हूं कहीं पे और उसका proof रख सकता हूं अपने बास ठीक है